सुरेश बाबू घर आते ही खुशी से अपनी पत्नी को बताने लगे, तुम्हें मालूम है आज अपने शोरूम में कौन आया था? इतनी उत्सुकता देखकर उनकी पत्नी आशा तेजी से उनकी ओर आई और आंखों से ही सवाल करने लगी, अपना मानू माइक्रोवेव खरीदने आया था। भला वो करनाल में कैसे, वो तो आपने बताया था कि कहीं विदेश में सेटल हो गए थे। हाँ, वही तो हैरानी हो रही थी मुझे। मैं पहले तो पहचान नहीं पाया, मगर वह काफ़ी देर से मेरे स्मैन से बहस कर रहा था तो मुझे अपने केबिन से बाहर आना पड़ा तो देखा मानू था। वो पिछले दो सालों से इस परिवार के साथ अपने पुश्तैनी बंगले में रह रहा है। मानू सुरेश बाबू के बचपन का सहपाठी और जिगरी दोस्त था। दोनों इसी शहर के स्कूल में एक ही क्लास में पढ़ते थे। मानू, जिसका पूरा नाम मानवेंद्र था, स्कूल के बाद अपने मामा के पास लंदन पढ़ने चला गया और फिर भारत आकर शादी करके धीरे धीरे पूरा परिवार वहीं चला गया। सुरेश बाबू ने इसी शहर में अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद अपना इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का सुंदर शोरूम बना लिया था, जहां उनके सेल्समैन और दूसरे कर्मचारी उनके व्यापार की अच्छी देखभाल कर रहे थे। सुरेश बाबू अपनी पत्नी आशा से कई बार अपने बचपन की शरारतों में अपने जिगरी दोस्त मानू का जिक्र कर चुके थे, इसलिए आशा ने उन्हें देखा भले ही था, मगर यह नाम उसके लिए परिचय का मोहताज नहीं था। शाम तक सुरेश बाबू की दोनों बेटियों सुमन और सुरभि को भी अपने पापा के संजत वर्ष पुराने मित्र मिलन खुशी की खबर मिल गई थी। पूरे परिवार ने ही तय पाया कि उन्हें सपरिवार खाने पर निमंत्रण दिया जाए। मोबाइल के ज़माने में यह कौन सा कठिन काम था, इसलिए दो दिन बाद रविवार था। देरी न करते हुए सुरेश बाबू ने अभी चार घंटे पहले से मोबाइल नंबर पर गर्मजोशी से निमंत्रण दे डाला। रविवार को आशा और उसकी दोनों बेटियों ने प्यार से भोजन की तैयारी की। समस्या केवल यही थी कि बड़ी बेटी सुमन शहर के सबसे प्रतिष्ठित अस्पताल में नर्स थी, उसकी उसी दिन दोपहर की ड्यूटी थी। पर तरह से छुट्टी लेने को नहीं थी क्योंकि उसकी ड्यूटी कार्डियोलॉजी वार्ड में थी हों जरासी लापरवाही या स्टाफ की कमी मरीज के लिए जानलेवा हो सकती है। यही तो पाया गया कि सुमन उस दिन अपनी रात्रि पारी की करवा लेता कि उनके साथ आराम से लंच करने और जाने के बाद अस्पताल भी जा पाए। मानवेंद्र जी अपनी पत्नी रीमा, बेटी प्रजा और बहन और माँ के साथ आए। उनका लंदन में जन्मा पला बेटा सुजय कारोबार के सिलसिले में बाहर होने के कारण साथ नहीं आ पाया। सुरेश बाबू के साथ लंच काम जा लेते हुए, अपने मित्र के साथ पुरानी यादें ताज़ा करते हुए, उसके ठाट बाट की भी तारीफ किए बिना नहीं रह सके। इसी बीच बच्चों की चर्चा होने लगी तो सुरेश बाबू ने बताया कि उनकी दो बेटियों में बड़ी बेटी एक अच्छी नर्स है और बातों बातों में उन्होंने यह भी बताया कि किस प्रकार उन्हें दिल का दौरा पड़ा तो उनकी इस बेटी ने कैसे अपने सेवाभाव का परिचय देते थे। पूरा कारोबार और एक नर्स की तरह अपने पिता को हर मुश्किल से उबार लिया था। तभी से उन्होंने ठान लिया था कि अपनी इस बेटी को नर्स बनाएंगे ताकि वह औरों की भी सेवा करे। उन्होंने ही बताया कि आज मानवेंद्र जी की मेज़बानी में उसने अपनी ड्यूटी बदलवा कर रात की ड्यूटी पर जाना उचित समझा।
मानवेंद्र जी की पत्नी तुरंत बोल उठी, भाई साहब, अब जब आप इतने संपन्न हैं तो बेटी को नौकरी करवाना कहाँ तक ठीक है? इस पर सुरेश जी ने सफाई देते हुए कहा कि पैसा सब कुछ नहीं होता, भाभी जी जब बच्ची की सेवा की यों की प्राण रक्षा कर सकती है जैसे मेरी हुई थी तो क्या हर्ज है। पर मानवेंद्र जी की मुहफ्त बहन चुप नहीं रही। उसने कहा कि नर्सों की ड्यूटी तो रात रात भर भी रहती है और भले घर कर लड़कियां निशाचरी बनकर घूमें, यह कोई अच्छा थोड़े ही गता है। मानवेंद्र जी की कॉलेज में पढ़ने वाली आधुनिक विचारों वाली लड़की ने भी उनकी हौमे हौमे लाई तो सुरेश जी की पत्नी को उनकी बात बहुत ही नागवार गुजरी। सुमन तो जैसे आहत ही होकर रह गई। सुरभि के तो मानो गुस्से के मारे चेहरे के भाव ही बदल गए। माहौल में भारी तो आ चुका, लेकिन एक अच्छे मेजबान की तरह सुरेश बाबू के पूरे परिवार ने उन सबको बड़े आदर मान से विदा किया। उनके जाते ही आशा ने बड़बड़ाना शुरू कर दिया, छिक कैसे लोग हैं, निशाचरी भला भी कोई शब्द हुआ है तो गाली से भी गंदा लग रहा है मुझे। मेरी प्यारी सी नाइटिंगेल के लिए इतनी भद्दी भाषा। अरे भाई, उन्होंने तो वैसे ही कह दिया बेवकूफ़ी में, फिर ये बात उन्होंने सभी के लिए कही है, सिर्फ सुमन को कुछ नहीं कहा, गलत अर्थ मत लगाओ। पापा मुझे भी बहुत खराब लगा है, सुमन भी रुआंसी सी होकर बोली। सुरभि बोली, पापा आप ही कई सालों में दोस्त से मिले हैं इसलिए भावुक हैं और उनका पक्ष ले रहे हैं, पर बदतमीजी तो बदतमीजी होती है। सबकी एक राय देखते हुए सुरेश बाबू भी उनसे सहमत हो गए। अभी एक सप्ताह भी नहीं गुजरा था कि मानवेंद्र जी का फोन आया और उन्होंने कहा कि क्यों न दोस्ती को रिश्तेदारी में बदल लिया जाए। उन्होंने उनकी बेटी का हाथ अपने बेटे सुजय के लिए मांग लिया। सुरेश बाबू हैरान हुए और कहने लगे, लेकिन आपको तो हमारी बेटी का नौकरी करना पसंद नहीं और मेरी बेटी अपना काम नहीं छोड़ेगी। नहीं यार, वो तुम्हारी निशाचरी बेटी नहीं, हम छोटी बेटी की बात कर रहे हैं। मानवेंद्र की ऐसी बात सुनकर सुरेश का पारा सातवें आसमान पर चढ़ गया, लेकिन अपने स्टाफ के सामने अपने मनोभाव छिपाते हुए बोले, ठीक है, घर बात करूंगा। सुरेश बाबू ने घर आकर रात को खाना खाते समय मानवेंद्र के फोन की चर्चा की तो आशा का तो मानो ब्लड प्रेशर बढ़ गया। सुमन चुपचाप उठकर चल दी। सुरभिदान तो सलाद की जगह नाखून चबाने लगी। उन लगा उन्हें किसी को बताना ही नहीं चाहिए था, चुपचापन कह देनी चाहिए थी। आशा रात भर कुड़ती रही। सुरभि को भी नींद नहीं आई। सुरेश बाबू खुद कश्मकश में थे। रात भर उदास सी सुमन जल्दी उठकर तैयार होकर बिना कुछ खाए पिए अपनी सुबह की पारी के लिए ड्यूटी पर निकल चुकी थी। अनमने ढंग से नहा होकर सुरभि ने नाश्ता बनाया। तीनों जब नाश्ते की टेबल पर बैठे तो नाश्ता खत्म करते ही सुरभि बोली, पापा अभी उठिएगा नहीं, मुझे कुछ कहना है। आशा ने उसकी ओर प्रश्न सूचक निगाहों से देखा तो उसने कहा कि मम्मी पापा आप मानवेंद्र अंकल को मेरे लिए हाँ कह दीजिए, मैं इस रिश्ते के लिए तैयार हूँ। आशा को लगा कि वह सुरभि के इस फैसले से घिस खाकर गिर जाएगी। सुरेश बाबू बोले, बेटाए बेट है क्या तक क्या तमाशा है, कल तक तो तुम भी गुस्से में थी। मैंने कहा आप उन्हें उनके बेटे के साथ फिर से बुला लीजिए, अपनी बहन का तो सोचो उस पर क्या गुजरेगी। चाहे जो आप उन्हें बुला लीजिए, एक उनका लड़का देखने में क्या बुराई है। ये उनकी अमीरी पर मर रही है, उनकी गंदी सोच पर ध्यान नहीं दे रही। आशा जी चिल्लाकर बोली। सुरभि ने कहा, आप चाहे जो समझें पर मुझे उनकी इस बात पर कोई ऐतराज नहीं है। सुरभि अपना फैसला सुनाकर किचन में बर्तन रखने चली गई।
आशा जी बोली, ये किस लालच में हौ कर रही है, उसके लंदन में पढ़ा लिखा होने, बड़ा कारोबार होने, यह लड़की तो मेरी समझ से ही बाहर होती जा रही है। सुरेश बाबू सोच रहे थे काश मेरी मानवेंद्र से मुलाकात ही हुई होती। सुरेश जी ने कहा ठीक है, शाम को सुमन के घर आने पर चारों मिलकर फैसला करते हैं। शाम को सुमन जब घर आई तो उसने सुरभि का फैसला सुना तो सकते में आ गई, लेकिन संयम से काम लेते हुए बोली, मम्मी पापा आप ही तो कहते हैं कि रिश्ते संजोग से होते हैं, हो सकता है इसके संजोग ऐसे ही बंदे हों। आखिर सुमन ने सबको मना ही लिया। सुरभि खुद ही पर आश्वस्त लगी। हालांकि सुमन भीतर ही भीतर से टूट गई थी कि इतना प्यार करने वाली छोटी बहन को उसकी भावनाओं का जरा भी ख्याल नहीं। मानवेंद्र जी अगले ही रविवार परिवार फिर से सुरेश बाबू के घर पर उनकी छोटी बेटी के रिश्ते के लिए आगे थे। ड्यूटी न होने के कारण सुमन ने अपने कमरे से निकलना उचित समझा। आशा समझ गई थी सुमन लड़के का सामना ही नहीं करना चाहती थी। वैसे भी सुमन रंग रूप कदाठी गुणों में सुरभि से बीस नहीं कहीं पच्चीस ही बैठती। कहीं ऐसा हो कि वह फिर अपना इरादा बदले और फिर से हमारा दिल दुखाएं। सुरभि ने कनखियों से देखा महंगे सूट बूट में सजा था जासू जे देखने में ठीक ठाक था। बातों बातों में मानवेंद्र जी की बहन बोली, अरे बच्चों को आप समय भी तो बात कर लेने दीजिए। सुरभि की आंखें चमक उठी, वो मानो इसी प्रतीक्षा में थी। आशा जी ने यह बात नोट की। सुरभि की ये उतावली बिल्कुल अच्छी नहीं लगी, पर मन अफसोस कर रह गईं। सुरभि सुजय को अपना घर दिखाने के बहाने बाहर लॉन में ले गई। इससे पहले सुजय बात शुरू करता, सुरभि ने उससे पूछा, आप लंदन में पढ़ने के बाद वहीं से होने बजाय इंडिया क्यों आ गए? दरअसल पापा मम्मी चाहते थे कि हम लंदन में नहीं बल्कि इंडिया आचल कर इंडियन लड़की से शादी करें। लंदन उगी सो तो है पर पर उनमें भारतीय योगदान जैसे ऐसे संस्कार नहीं है। हम वहाँ रहकर भी भारतीय सोच है जीती है, अच्छी अच्छी पत्नी नहीं। और फिर आपने ध्यान ही, हम तो आपकी बड़ी बहन की रात की ड्यूटी करने के कारण उसे भी पसंद नहीं कर रहे। जबकि बुआ जी ने बताया कि वह बहुत ही सुंदर है, मगर हम एकदम सीधी सादी घरेलू लड़की चाहते हैं। सुरभि का तीर निशाने पर बैठा, फिर आप किसी गांव की लड़की को क्यों नहीं बहू बनाते? वो तो पूरी की पूरी घरेलू और सीधी सादी होगी। नहीं ऐसा भी नहीं शहरी पढ़ी लिखी हो पर भारतीय लड़कियों की तरह पति से दब कर रहने वाली हो, ज्यादा बाहर जाने वाली या फिर कोई निशाचरी नहीं। इस शब्द से पहले से आहत सुरभि अब अपने ऊपर से पूरा नियंत्रण खो बैठी। बोली, आप लंदन में रहकर भी भारतीय बने रहना चाहते हैं और भारत में से वाहावड़ खने वाली लड़की को जो कई लोगों के दिलों का ख्याल रखकर उनका जीवन बचाती है, उसको अपनी दिल तोड़ने वाली पिशाच जैसे सोच रखने वाले लोग निशारी की संज्ञा दे डालते हैं। चलिए अंदर चलिए, मैं अब आपसे सबके सामने ही बात करूंगी। सुई से पहले समझ पाता सुरभि तेज कदमों से ड्राइंग रूम की ओर बढ़ गई जहां दोनों परिवार बैठे थे। अंदर जाते ही सुरभि सुरेश बाबू से बोली, पापा मुझे तो लंदन में पढ़ लिख कर बड़ा होने वाला और पत्नी को दबाकर रखने वाली, दूसरों का दिल दुखाने वाली पिशाच जैसी मानसिकता वाला पति और परिवार बिल्कुल नहीं चाहिए। इस पिशाचिनी सोच वालों से कहें कि मैं इस घर परिवार में शादी करने की बजाय आजीवन कुंवारी रहना पसंद करूंगी। साथ ही वह भागकर सुमन को उसके कमरे से बाहर निकाल कर ले और उसे गले से लगाकर बोली, निशाचरी नहीं कि मेरी प्यारी फ्लोरेंस नाइटिंगेल। मानवेंद्र जी के परिवार को ऐसी उम्मीद कतई नहीं थी।
सभी सकते में आ गए। सुजय तो अवाक सुरभि को देख रहा था और सुरेश बाबू और आशा मानो अपनी बेटी के इस निर्णय पर गौरवान्वित थे। दोस्तों, कहानी पसंद आई हो तो एक लाइक और अपने दोस्तों से शेयर करना मत भूलना, रोजाना ऐसी ही कहानियों के लिए।